जय सियाराम। आज हम जानेंगे मीन राशि के जातकों का वार्षिक राशिफल। वार्षिक राशिफल के माध्यम से हम जानेंगे कि मीन राशि के जातकों पर ग्रहों और नक्षत्रों का कैसा शुभ अशुभ प्रभाव रहने वाला है। तो आइए देखते हैं शुरुआती महीना वर्ष 2023 का मीन राशि के जातकों का कैसा रहने वाला है। जनवरी माह में गुरु और शनि के कारण बारहवें लग्न भाव से जुड़े फल अधिक प्राप्त होंगे। इस माह आपको अपने खर्चों पर नियंत्रण रखना होगा। वहीं धन संचय में आपको कठिनाई हो सकती है। वहीं आपकी वाणी में भी थोड़ा रूखापन आ सकता है। इस समय आपको गुरु का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे आपको थोड़ी राहत मिलने वाली है। इस समय की गई यात्राएँ आपके लिए लाभदायक होगी। दसम में बुध मीडिया और लेखन से जुड़े जातकों को अच्छे मौके दिलवाने वाला होगा। स्त्री जातकों को प्रेम में अपने साथी का सहयोग मिलेगा। वहीं फरवरी माह में गुरु शुक्र का राजयोग जबरदस्त सफलता लेकर आपके लिए आने वाला है। इस माह आपको कार्यस्थल पर भी सम्मानित किया जा सकता है। यह माह स्त्री जातकों के लिए शानदार रहने वाला है। मित्रों की मदद से इस माह आपका कोई पुराना अटका हुआ काम पूरा हो सकता है। वहीं मार्च और अप्रैल का महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए देखते हैं। मार्च माह में धन स्थान के स्वामी मंगल चौथे भाव में गोचर कर माँ के द्वारा धन प्राप्ति की ओर संकेत कर रहे हैं। धन भाव में राहु शुक्र की युति के कारण इस माह किसी स्त्री पर धन खर्च की संभावना होगी। इस समय नौकरी की तलाश में जुटे जातकों को भी अच्छी नौकरी मिलेगी। सरकारी कार्य से जुड़े जातकों को कोई बड़ी ज़िम्मेदारी सौंपी जा सकती है। वहीं विदेश जाने का सपना आपका पूरा हो सकता है और इस माह आपको अपने पिता से सहयोग प्राप्त होगा। अप्रैल माह में ग्रहों की इस युति से आमदनी से अधिक खर्चा होगा। इस समय पराक्रम भाव में शुक्र के होने से जनसंचार से जुड़े जातकों को फायदा होने वाला है। सिनेमा जगत में काम कर रहे जातक इस समय प्रसिद्धि प्राप्त करेंगे। वहीं मंगल की दसम दृष्टि कार्य स्थल पर आपका उत्साह बढ़ाने का काम करने वाली है। बात करते हैं मई जून की। मई के माह में आपको वाहन सावधानी से चलाने की सलाह दी जाती है। इस समय भाइयों के सहयोग से मन प्रसन्न होगा। व्यापार से जुड़े जातकों को सलाह दी जाती है कि वो आर्थिक लेन देन में सावधानी रखें। सरकार के साथ जुड़कर काम कर रहे जातक अब उच्च अधिकारियों का सहयोग प्राप्त करेंगे। वहीं कार्यस्थल पर महिला सहकर्मी से मददगार सिद्ध होगी। जून माह मीन राशि के जातकों के जीवन में प्रेम और रोमांस खुशियाँ लेकर आने वाला है। इस माह कई समय से अटका आपका प्रेम प्रस्ताव मंजूर किया जा सकता है। इस माह मीडिया लेखन प्रकाशन से जुड़े जातक बेहद अच्छा काम करेंगे और उन्हें सराहना भी प्राप्त होगी। अगर आप सरकारी नौकरी करते हैं तो आपको इस माह सम्मानित भी किया जा सकता है।
इस समय नौकरी बदलने का विचार मन में आ सकता है, लेकिन समय ठीक नहीं है, इसलिए जो नौकरी चल रही है उसे चलने दें। जुलाई और अगस्त महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए देखते हैं। जुलाई माह में आपको शेयर मार्केट में अच्छा मुनाफा होने वाला है। इस समय आप अपने शत्रुओं को परास्त करने में सफल होंगे। सप्तम मंगल की लग्न पर दृष्टि से संपत्ति से लाभ दिखाई दे रहा है। हालाँकि इस समय आपको क्रोध और अहंकार से बचना होगा। इस माह आपका कोई अटका काम पूरा होगा। किसी कोर्ट केस का निर्णय आपके पक्ष में आ सकता है। पंचम शुक्र के सहयोग से जीवन में प्रेम का संचार होगा। व्यापारी वर्ग को नए बड़े ऑर्डर मिल सकते हैं। वहीं अगस्त माह में मीन राशि के जातकों को पारिवारिक सुख की प्राप्ति होने वाली है। इस समय नौकरी कर रहे जातकों को अच्छी नौकरी का ऑफर आ सकता है और आप जॉब बदल सकते हैं। सूर्य बुध युति इस समय विदेश यात्रा में सहायक सिद्ध होगी। इस समय आपके व्यापार में भी वृद्धि होगी। इस माह शोध कार्य के लिए विदेश जाने की कोशिश कर रहे जातकों को मदद मिलेगी। विज्ञान के फील्ड से जुड़े जातक किसी नए आविष्कार की ओर बढ़ सकते हैं। इस माह नौ दंपत्ति के जीवन में किसी नए मेहमान के आने के योग बन रहे हैं। इस समय धन निवेश करना चाह रहे हैं तो एक बार एक्सपर्ट की सलाह जरूर लें। सितंबर और अक्टूबर माह आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए देखते हैं। सितंबर माह में मीन राशि के जातकों का सूर्य मंगल की युति थोड़ा परेशान करने वाली होगी। अगर आप साझेदारी में काम कर रहे हैं तो आपके और आपके पार्टनर के बीच मतभेद सामने आ सकते हैं। इस माह आपको दाम्पत्य जीवन में भी थोड़ी कलह से बचना चाहिए। जिन जातकों को पेट और लीवर से जुड़ी समस्या है उन्हें सेहत के मामले में सावधानी बरतनी होगी। बुध पर राहु शनि के प्रभाव से आपको वाणी का इस्तेमाल सोच समझकर करना होगा। कार्यस्थल पर आपको लड़ाई और विवाद से दूर रहने की सलाह दी जाती है। वहीं अक्टूबर माह में आपको अपने व्यक्तिगत जीवन में थोड़ी कठिनाई का सामना करना पड़ सकता है। आपके और आपके जीवन साथी के बीच किसी बात को लेकर कहासुनी हो सकती है। वहीं संतान पक्ष से भी चिंता बनी रहेगी। इस माह शेयर मार्केट में सोच समझकर निवेश करने की आपको सलाह दी जाती है। नवंबर और दिसंबर साल का आखिरी दो महीना आपके लिए कैसा रहने वाला है, आइए देखते हैं। नवंबर माह में लग्नेश गुरु धन भाव में होकर धन वृद्धि करने का काम करेंगे। वहीं देव गुरु बृहस्पति गुरु चांडाल दोष से आपको मुक्त करके शुभ फल में वृद्धि करने वाले होंगे। इस माह सरकारी नौकरी कर रहे जातकों को बेहद शुभ परिणाम प्राप्त होने वाले हैं। इस समय प्रेमी जोड़े विवाह करने का निर्णय ले सकते हैं। भाग्येश मंगल की कृपा से आपका खुद का काम शुरू हो सकता है। इस माह सरकार के साथ काम कर रहे जातकों को बेहद शुभ परिणाम प्राप्त हो सकते हैं। आपकी वाणी के प्रभाव से आपका कार्य सिद्ध होगा और वाणी की मधुरता से सबको आप प्रभावित करेंगे। दिसंबर माह में आपको अपने, आपके कार्यस्थल पर बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। इस माह आपका उत्साह चरम पर रहने वाला है। व्यापारी वर्ग को इस माह समुद्री यात्राएं करने का मौका मिलने वाला है। भाग्येश मंगल अपने पिता से सहयोग करवाने वाले होंगे। वहीं काम के सिलसिले में की गई यात्राओं से धन और प्रसिद्धि दोनों आपको प्राप्त होगा।
विदेश भाव में विराजमान शनि पर बलवान मंगल की दृष्टि से जो अपने कारोबार को विदेश तक ले जाना चाहते हैं उनको सफलता मिलने वाली है। बात कर लेते हैं अंत में आ, मीन राशि के जातकों के लिए वर्ष 2023 का जो शुभ रंग होने वाला है वह है श्वेत यानी कि वाइट कलर और मीन राशि का शुभ अंक यानी कि लकी नंबर होगा नंबर टू। तो आज के लिए बस इतना ही। नौ वर्ष आप सबका मंगलमय हो। जय सिया राम।